Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि विभाग ने वार्षिक परीक्षा के लिए डेट शीट जारी कर दी है, अर्थात आपके एनुअल एग्ज़ाम 27 मार्च से शुरू हो रहे हैं और हिंदी की परीक्षा 6 अप्रैल को होगी। सेट एग्ज़ाम की तरह ही ये परीक्षा भी avsar app पर ऑनलाइन करवाई जाएगी। कुल 30 यानी कि 30 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे और सभी प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य होगा। आपके सिलेबस के अनुसार आपकी सहायता के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप अच्छी तरह से एग्ज़ाम दे सकें और अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। तो देखिए, आज का हमारा टॉपिक है पाठ 13 है धरोहर। हमारा पहला क्वेश्चन है, धरोहर का अर्थ है। देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। एग्जाम में भी आपको इसी तरह से क्वेश्चन के साथ नीचे जो है इसी तरह से ऑप्शन दिए मिलेंगे और आपको उन ऑप्शन में से जो भी करेक्ट ऑप्शन दिखे उसी पर आपको टिक लगाना होगा। तो देखिए यहाँ जैसे धरोहर का अर्थ दे रखा है धरा, ख में है अमानत और ग है आकाश और घ दे रखा है सलामत। तो हमें धरोहर का अर्थ बताना है। तो हमें कौन सा क्वेश्चन सही लगेगा बताओ, कौन सा क्वेश्चन सही लगता है आपको भी इसमें से? ख अमानत। तो हमारा आंसर ख होगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, पाठ में धरोहर किसका नाम है? तो हमें बताना है धरोहर किसका नाम है। तो बच्चों देखो, इनके ऑप्शन को पहले तो ध्यान से पढ़िएगा। पहला ऑप्शन देखिए है विज्ञानशाला, ख ऑप्शन दे रखा है पाठशाला और ग ऑप्शन है विश्वविद्यालय या घ ऑप्शन है संग्रहालय। तो बच्चों धरोहर जो है वो एक संग्रहालय का नाम है, तो हमारा ऑप्शन होगा घ संग्रहालय। थर्ड क्वेश्चन देखिए, जहां श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था वहीं धरोहर संग्रहालय स्थित है। तो बताओ बच्चों, श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश कहाँ दिया था? बताओ शाबाश। महाभारत तो देखी भी होगी आपने, है ना? कहाँ पर दिया था? कुरुक्षेत्र में। तो हमारा ऑप्शन है क कुरुक्षेत्र।
फोर्थ क्वेश्चन देखिए, धरोहर संग्रहालय में किस राज्य के रीति रिवाज, त्योहार, खान पान, रहन सहन आदि का वर्णन किया है? तो बच्चों, यहाँ पर हमारे राज्य हरियाणा के रीति रिवाज, त्योहार, खान पान और रहन सहन का वर्णन किया गया है। तो ऑप्शन होगा ग, हरियाणा। ये वाला क्वेश्चन देखिए, धरोहर संग्रहालय की शान बना हुआ है। तो बताया गया है यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं चार। पहला ऑप्शन है हमारा 1250 वर्ष पुराना मटका, या 1300 वर्ष पुराना हुक्का, या ग ऑप्शन है बैलगाड़ी और घ ऑप्शन है 1200 वर्ष पुराना मटका। तो बच्चों, इस क्वेश्चन को याद कर लो। धरोहर संग्रहालय की शान जो है वो 1200 वर्ष पुराना मटका, वहाँ पर एक मटका रखा गया है जो 1200 वर्ष पुराना है, वही धरोहर संग्रहालय की शान बना हुआ है। तो ऑप्शन है हमारा घ। अब आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में हरियाणा की खिलाड़ी साक्षी मलिक को हरियाणा सरकार ने पुरस्कृत किया है। धरोहर में ऐसे ही पुरस्कृत खिलाड़ियों के साथ साथ किन के चित्र लगे हुए हैं? तो यहाँ पर देखो, ऑप्शन है क प्रधानों के, या ख ऑप्शन है औरतों के, ग ऑप्शन है स्वतंत्रता सेनानियों के, या घ इमारतों के। तो बच्चों, आपको पता है धरोहर में पुरस्कृत खिलाड़ियों के साथ साथ स्वतंत्रता सेनानियों के चित्र भी लगे हुए हैं। तो हमारा ऑप्शन होगा ग। ये वाला क्वेश्चन देखिए, संग्रहालय को स्थापित करने में किस विश्वविद्यालय ने योगदान दिया? तो बच्चों, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र में ही है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने जो है वो संग्रहालय को स्थापित करने में योगदान दिया है। इसको आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। ऑप्शन हमारा है ये ख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देशा में देश हरियाणा जित दूध दही का खाना। हरियाणा राज्य किस यहाँ जो है विश्व भर में किस लिए प्रसिद्ध है, ये पूछा गया है, किस लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं। एक है संग्रहालय के लिए है, ख है दूध दही के लिए, फसलों के लिए या पशुओं के लिए। तो बच्चों, ये है ख। किसके लिए प्रसिद्ध है पता है? दूध दही के लिए। ये वाला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में कुल कितने जिले हैं? तो बच्चों ये आपको याद करना है, हरियाणा में कुल 22 जिले हैं। ऑप्शन होगा हमारा घ। टेंथ क्वेश्चन देखो, कुरुक्षेत्र जिले में धरोहर संग्रहालय के साथ साथ एक और प्रसिद्ध संग्रहालय है जिसका संबंध माधव से है। देखिए, क ऑप्शन है पेनोरमा, ख ऑप्शन है कल्पना चावला तारामंडल, या ग ऑप्शन आएगा श्री कृष्ण संग्रहालय, या घ गीता भवन। तो बताइए बच्चों, पता है? हाँ, घ गीता भवन। यहाँ क्या बताया गया है कि कुरुक्षेत्र जिले में धरोहर संग्रहालय के साथ साथ एक प्रसिद्ध संग्रहालय भी है। कौन सा है पता है? गीता भवन है। ये वाला क्वेश्चन देखिए, संग्रहालय में सबको आकर्षित करते हुक्के की ऊंचाई है। वहाँ हुक्का भी रखा हुआ है और उसकी ऊंचाई जो है वो पाँच फुट है। तो ऑप्शन होगा हमारा ख पाँच फुट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आमतौर पर किसी भी वस्तु का निर्माण करते हुए जोड़ आता है, परंतु संग्रहालय में डैश का बना एक ऐसा हुक्का रखा गया है जिसमें न तो कोई जोड़ है न ही इस पर रंग किया गया है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो बताइए बच्चों क्या आंसर होगा इसका? पता है आपको? हम्म, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए पहले तो। हमारा क मिट्टी, ख मोम, ग टेराकोटा और घ ऑप्शन दिया गया है लोहे। तो बच्चों यहाँ आएगा संग्रहालय में टेराकोटा का बना एक ऐसा हुक्का है, तो ग जो है ऑप्शन टेराकोटा आएगा। उसके अंदर जो है ना कोई जोड़ है ना ही इस पर रंग किया गया है। ये वाला क्वेश्चन देखिए, धरोहर में रखी चारपाई पर कौन सी आरती को बुनाई के साथ लिखा गया है? कौन सी आरती है पता है? ओम जय जगदीश हरे। सुनी है ना बच्चों आपने भी? हाँ, हर घर में ये आरती बड़े ही चाव से गाई जाती है। ठीक है, तो यही आरती जो है वो चारपाई पर भी बुनाई के साथ उसमें लिखा गया है चारपाई के ऊपर, ओम जय जगदीश हरे।
ऑप्शन है हमारा घ। ये वाला क्वेश्चन देखिए, पारंपरिक परिधानों में रखे गए बावन कली के दामन की विशेषता क्या है? तो हमें बावन कली का दामन जो है उसकी विशेषता बताना है, यानी इसका रंग बहुत गाढ़ा है, या इसे दोनों तरफ से पहना जा सकता है, या इसमें कभी न काला होने वाला घोटा लगाया गया है, या ये बहुत हल्का है। तो बच्चों इसकी विशेषता क्या है पता है? इस दामन को दोनों तरफ से पहना जा सकता है, सुलटा उल्टा एक जैसा ही है ये। तो हमारा ऑप्शन होगा ख। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संग्रहालय में रबड़ की तरह हिलने वाले पत्थर हरियाणा के दादरी के समीप गांव की पहाड़ी से मिले हैं। ऑप्शन है हमारा कलियाणा, मिर्जापुर, कमोदा या काकोत। तो ऑप्शन होगा बच्चा आएगा यहाँ पर क, कलियाणा। यानी कि संग्रहालय में रबड़ की तरह हिलने वाले पत्थर हरियाणा के दादरी के समीप कलियाणा गांव की पहाड़ी से मिले हैं। ये वाला क्वेश्चन देखिए, जैसी हारी, बिलोनी, घिलड़ी, बोहिया, बर्तन, झांझन, कड़ी झालरा, हसली, हथफूल आभूषण वैसे ही देखिए रथ, बैलगाड़ी, रेल, जहाज। तो ऑप्शन में यहाँ पूछा गया है, क्वेश्चन मार्क लगाया गया है। तो बताइए, जैसे ये आभूषण है ना, यहाँ पर देखिए ये सभी कहता है जैसे ये सब आभूषण है, उसी तरह से रथ, बैलगाड़ी, रेल, जहाज ये क्या है? तो ऑप्शन है बच्चों हमारा यातायात के साधन। ये रथ, बैलगाड़ी, रेल, जहाज सभी यातायात के साधन है। तो ऑप्शन होगा ख। ये वाला क्वेश्चन देखिए, भाषा के आकर्षण और प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे जहाँ खाना बनाते हैं उसको रसोई घर बोलते हैं, है ना। पूजा करने का स्थान पूजा घर होता है, नहाने का स्थान स्नान घर होता है। तो इसने पूछा है पाठ के अनुसार पशुओं के बांधने का स्थान, जहाँ हम पशुओं को बांधते हैं उसको बताओ क्या कहते हैं? हाँ बच्चों, उसको घेर कहते हैं। तो ऑप्शन होगा हमारा घ, घेर। अब यहाँ पर देखो आगे क्वेश्चन पूछा है इसने, सही बर्तन छांटो। तो यहाँ पर हमें सही बर्तन छांटना है। तो बताइए, पहला है संग्रहालय, यहाँ देखिए, सही बर्तन का मतलब क्या है जानते हो? कि किस तरह से सही लिखा जाएगा, ये किस तरह से बोला जाएगा। ये संग्रहालय लिखने में देखो, यहाँ पर देखिए इसको संग्रहालय कैसे लिखा है इसने। और एक है ये संग्रह, संग्रह, संग्रहालय, और एक ये है संग्रहालय, और ये है संग्रहालय। तो लिखने में देखो बच्चों बहुत अंतर है इसमें, है ना। यहाँ देखिए संग्रहालय, ये है, ये भी संग्रहालय है, है ना। और यहाँ तो हमारा इनमें सब में जो सही वर्तनी है वो है ख, संग्रहालय, ऐसे आएगा बच्चों, संग्रहालय, तो हमारा ऑप्शन ख होगा। ये वाला क्वेश्चन देखिए, पांडुलिपि से क्या अभिप्राय है? हम लोग जिस ध्वनि को मुंह से बोलते हैं उन्हें लिखने के लिए कुछ चिन्ह निश्चित कर लिए गए हैं। इन निश्चित चिन्हों को लिपि कहते हैं और पांडुलिपि से अभिप्राय है। तो यहाँ पर बताया इसने लिपि क्या होता है, बताओ, पता चल गया क्या? फिर जिन ध्वनियों को हम मुंह से बोलते हैं, लिखने के लिए कुछ चिन्हों का प्रयोग करते हैं, उन्हें हम उन चिन्हों को ही लिपि कहा जाता है। और पांडुलिपि किसे कहता है, कहते हैं पता है? हाथ से लिखी हुई रचना को हम पांडुलिपि कहते हैं। तो हमारा ऑप्शन होगा ग, हाथ से लिखी हुई रचना। ये वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ बताया गया है कि हरियाणा की महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले पारंपरिक परिधानों को भी संग्रहालय में सहजता से सजाया गया है। यहाँ रखे बावन कली के दामन को देखकर महिलाएं इसे उलट-पुलट कर देखने के लिए मजबूर हो जाती हैं। इस दामन की सबसे बड़ी खूबी है कि इसका वजन पंद्रह किलो है और इसे दोनों तरफ से पहना जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछा गया है इसमें से कि इन पंक्तियों में किस राज्य की बात कही गई है। तो बताइए बच्चों, किस राज्य की बात कही गई है? ऑप्शन देखिए, पंजाब, हिमाचल, हरियाणा या भारत। तो बच्चों हमारे राज्य हरियाणा की बात कही गई है, ऑप्शन होगा ग। अब आप आगे ये वाला क्वेश्चन देखिए, दामन की कितनी कलियां हैं?
तो यहाँ पर पूछा गया है दामन की कलियाँ कितनी हैं। इसमें कई बार आया भी है ना, हम्म, बताया गया है कितनी कलियाँ हैं बताओ, बावन। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा हमारा ख, बावन। तो ये वाला क्वेश्चन देखिए, दामन की एक विशेषता दोनों तरफ से पहना जा सकना है और दूसरा इसका वजन कितना बताया बताओ, पंद्रह किलोग्राम। हम्म, तो आपको पता चल गया ना ये वाले क्वेश्चन। देखिए second question, third question, fourth question किस तरह से दे रखे हैं ये। ये जो हमने एक पहरा पढ़ा था ना, यहाँ पर देखिए ये वाला, ये वाला जो पहरा हमने पढ़ा था, इसी पर आधारित ये कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं बच्चों। इसी क्वेश्चन को हम देखिए सोल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, पारंपरिक का विलोम होगा अपारंपरिक, आधुनिक, कृत्रिम या पुराना। तो बच्चों पारंपरिक का विलोम होता है आधुनिक। विलोम का मतलब तो समझते होगे आप, उल्टा। पारंपरिक का मतलब होता है परंपरागत यानी पुराना, ठीक है, जो परंपराओं से चला आ रहा हो, पुराना हो, और इसका उल्टा हो जाएगा आधुनिक, ख। ये देखिए ये क्वेश्चन, वचन बदलो। महिलाएँ, महिलाएँ जो हैं उनका वचन बदलना है हमें, यानी महिलाएँ कौन सा वचन है बताइए पहले तो मुझे। हम्म, बहुवचन। और बहुवचन को हमें कौन से वचन में बदलना है? एक वचन में। तो बताओ महिलाएँ का एक वचन क्या होगा? महिला। तो ऑप्शन है हमारा ग। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये है दामन में बावन कली है, बावन कली में कौन सा विशेषण है? यहाँ पर हमें विशेषण बताना है बच्चों। तो देखिए बावन, बावन जो है वो संख्या को दर्शा रहा है, है ना, इसलिए ये कौन सा विशेषण हुआ? ये संख्यावाचक विशेषण हुआ। ऑप्शन हमारा होगा ग। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आपकी ही कक्षा के हिंदी के अलावा मैथ, इंग्लिश और परिवेश अध्ययन की भी वीडियो आपको करवाऊंगी, सिखाऊंगी, जो आपके एनुअल एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगी।
और इसके लिए वीडियो देखने के लिए आपको मेरा चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब भी करना है, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप देख पाएँ। इसके लिए नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके लिए क्या करना है आपको, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना है। तो बच्चों, इसी तरह से नई वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बच्चों।